Hello dear students, hello dear students, तो आज हम आपके इंग्लिश का fourth lesson avisittothecamelfairofpushkar पढ़ने वाले हैं। मतलब Pushkar, मतलब Pushkar के ऊँट मेले का भ्रमण। तो Pushkar में ऊँट मेला लगता है, बहुत ही विशाल या बहुत ही बड़ा ये मेला होता है। तो इस बारे में आप ये लेसन पढ़ेंगे कि इसमें क्या होता है। आप कमेंट, आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या आपने कभी कोई मेला देखा है या कभी ऊँट मेले में आप गए हो। तो चलो अब हम ये लेसन पढ़ते हैं। फर्स्ट लाइन इसमें जो बॉक्स में दी हुई है पहले वो पढ़ते हैं। What do you see in this picture, आप इस चित्र में क्या देखते हैं। What is this picture about, ये पिक्चर है वो किस बारे में है। तो आप देख सकते हो ये किस बारे में है, एक मेले के बारे में है। Name the fairs that are held in your area, आपके एरिया में जो मेले आयोजित होते हैं उनका नाम बताइए। What do you call the fair in which there are lot of camel, आप उस मेले को क्या कहेंगे जिसमें बहुत सारे ऊँट होते हैं। तो जाहिर सी बात है उसमें हम, उसे हम ऊँट मेला ही कहेंगे। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं। लास्ट ईयर, पिछले साल, I went to visit my uncle, मैं अपने अंकल से मिलने अजमेर गया था। In the month of Kartik, Kartik के मंथ में। तो कार्तिक का मंथ कब से होता है? अक्टूबर से नवंबर के बीच। As I am very much interested in visiting fairs, जैसे कि मैं बहुत ही उत्सुक था मेले भ्रमण के लिए। I asked my uncle to tell me the names of the fairs held in our state. मैंने अपने अंकल से पूछा कि अपने स्टेट में जो फेयर होते हैं उनके बारे में बताइए। He told me, उन्होंने मुझे बताया, दैट कि in our state different, different fairs are celebrated on different occasions throughout the year, कि पूरे वर्ष भर अलग-अलग मौक़ों पर अलग-अलग मेलों का आयोजन होता है। The Beneshwar Dham fair of Dungarpur, Dungarpur का Beneshwar Dham. The Gangaur fair of जो जयपुर, जयपुर का Gangaur. The Baba Ramdev fair of Ramdevra, Ramdevra का कौन सा? रामदेव बाबा मेला, जो कि कहाँ? जैसलमेर में है। The Karni Mata fair of Deshnok, Deshnok में कौन सा? करनी माता का।
The Jhantala Mata fair of Chittorgarh, Chittorgarh का Jhantala Mata, Dussehra fair of Kota and the camel fair of Pushkar are some of the well known fairs of Rajasthan. ये राजस्थान के जाने माने मेले हैं। The camel fair of Pushkar is held on Kartik Purnima every year. प्रत्येक वर्ष कार्तिक पूर्णिमा के दिन camel fair यानी ऊँट मेला मनाया जाता है। Over 25,000 camels along with their livestock such as oxen, horses, cows and buffaloes are traded. Traded का मतलब होता है व्यापार होना, यानी उनका लेन देन होना। तो पच्चीस हज़ार से ज़्यादा ऊँटों के अलावा कौन कौन से जो उधर घरेलू या पशुधन है, कौन से बैल, घोड़े, गायों, भैंसों आदि का यहाँ पर व्यापार किया जाता है। Making these the world largest camel fair, जो इसे दुनिया का सबसे विशाल camel fair या ऊँट मेला बनाते हैं। Pushkar is also known as a city of temples. Pushkar को सिटी ऑफ टेम्पल भी कहा जाता है। There are about 500 temples in this city. यहाँ लगभग 500 से ज़्यादा या 500 के तकरीबन टेम्पल हैं। अमंग देम, उनके बीच temple of Brahma is famous all over the country. Brahma ji का मंदिर है वो पूरे देश में प्रसिद्ध है। It is visited by lots of devotees every year. यहाँ प्रत्येक साल बहुत सारे श्रद्धालु आते हैं। डिवोटीज मतलब श्रद्धालु। There are the famous Pushkar lake which is visited by thousands of devotees every year to take a holy dip in it. ये प्रत्येक यहाँ पे Pushkar झील है जिसमें बहुत सारे या थाउजेंड हज़ारों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं एक होली डिप के लिए, पवित्र डुबकी के लिए। There are lots of roses garden in which various types of roses are grown and sold. यहाँ पे फूलों के बाग भी हैं जिसमें बहुत सारे जो रोज़ गुलाब हैं वो उगाए और बेचे जाते हैं। Cultural shows and exhibition are also organized in this fair to make it lively and enjoyable. इसको कल्चर सांस्कृतिक सांस्कृतिक कार्यक्रम और प्रदर्शनियाँ इस मेले को और भी ज़्यादा जीवित और इंजॉयबल बना देती है। मटकी फोड़, moustache and bridle competition are some of the main attraction of this camel fair. और यहाँ पे बहुत सी कंपटीशन भी होते हैं किस चीज़ के, मटकी फोड़, मूछ और ब्राइडल मतलब वधू, ऐसे यहाँ पे अलग अलग कंपटीशन होते हैं।
Besides these the camel beauty contest is an interesting events at this fair. इन सब के अलावा ऊँटों का या उनको भी सजा के लिया जाता है, उनको सुंदर बनाया जाता है, ऐसी प्रतियोगिताएं भी होती हैं जो इसे और इंटरेस्टिंग बना देती है। The well decorated camels dance, parade and run. जो सजे हुए जो ऊँट होते हैं वो डांस करते हैं, परेड करते हैं और दौड़ होती है उनकी। Thousands of native and foreign visitors watch them. बहुत सारे थाउजेंड या हज़ारों की संख्या में जो फॉरेन या विदेशी और नेटिव जो देशवासी हैं वो यहाँ पे आते हैं। On the Kartik Purnima day my uncle took me to the grand camel fair. Kartik के पूर्णिमा के दिन मेरे अंकल मुझे वहाँ पर ले गए। Reaching the fair site we saw lots of camels. हम वहाँ पहुँचे तो हमने बहुत सारे कैमल्स देखे, हॉर्सेस घोड़े देखे, बफेलोज भैंसे देखी, E T C. We also saw rows of shops. हमने दुकानों की कतारें भी देखी। सेलिंग क्या बेच रहे थे, स्वीट्स मिठाइयाँ, फ्रूट्स इटेबल और खाने योग्य, टॉयज खिलौने, क्रॉकरी जो क्रॉकरी और प्लास्टिक के जो बर्तन वगैरह होते हैं, shoes, pots and pans and jewellery, बहुत सी चीज़ें बेच रहे थे। There were people of almost all the caste and creeds there. वहाँ पे जो लोग हैं वो लगभग सभी जाति और समुदाय के थे। They were in their attractive clothes. वे अपने अट्रैक्टिव क्लोथ्स में थे। एंड लुक चीयरफुल और खुशियाँ मना रहे थे। Children and adults enjoy swinging in the merry go round. Merry go round एक प्रकार का झूला होता है, आपने देखा होगा मेले में होता है, तो उस पर इंजॉय कर रहे थे। वाचिंग फिल्म्स, फिल्म देख रहे थे। सर्कस, सर्कस देख रहे थे। एंड पपेट शोज। पपेट क्या होती है? जी हाँ, पपेट होती है कठपुतलियाँ। The fairs presented a wonderful scene. जो फेयर है वो बहुत ही वंडरफुल, एक शानदार सीन दिखा रहा था। I bought some toys and sweets for my brother and sister. मैं अपने ब्रदर और सिस्टर के लिए बहुत सारे टॉय लाया। We all return home happily. हम खुशी खुशी घर लौट आए। Really a fair is a place for merry making, increasing our knowledge about our culture and meeting various people. ये जो मेले होते हैं वो वास्तव में आनंद के स्थान होते हैं और जहाँ हम अपनी संस्कृति के बारे में जानते हैं और बहुत से लोगों से मिलते हैं। Everyone should visit fair whenever they are held in your neighbourhood. ये जब भी आपके नेबरहुड अपने आसपास में नज़दीक में कोई मेला हो तो आपको वहाँ जाना चाहिए।
सेलिब्रेटेड का मतलब होता है आयोजन, डिवोटीज होता है मतलब फॉलोवर्स बोल सकते हो यानी अनुयायी। ट्रेडेड मतलब सोल्ड एंड बोट यानी व्यवसाय किया जाना। एग्जीबिशन होता है प्रदर्शनी। लिवली फुल ऑफ लाइफ जीवित। कॉन्टेस्ट होता है कंपटीशन। नेटिव होता है स्वदेश यानी अपना देश। फॉरेन विदेश। रोज होते हैं लाइनें, क्यूज या कतारें। इवेंट होता है घटना। क्रोकरी यानी कप्स, डिशेज, ग्लासेस, मग जो भी क्रोकरी के बर्तन होते हैं। पॉट्स एंड पैन्स मतलब बर्तन। ज्वेलरी मतलब गहने आभूषण। अडल्ट्स मतलब प्रौढ़ या वयस्क। स्विंगिंग होता है झूलना। नेबरहुड होता है पड़ोस। मैरी गो राउंड होता है चक्री वाला झूला वो बड़ा वाला। लाइव स्टॉक होता है पशुधन। तो चलिए अब हम आगे इसकी activity करते हैं। पहले ट्रू और फॉल्स है आपको बताने हैं। फर्स्ट है in our state fairs are held throughout the year. हमारे देश में पूरे वर्ष भर मेले लगते हैं। तो जी हाँ ये सही है। तो आप क्या लिखोगे? T. Only local people visited the fair. क्या लोकल पीपल ही आते हैं मेला देखने? जी नहीं, फॉरेन से भी बहुत आते हैं। Only camels are traded in the fair. Camel ही बेचे जाते हैं। जी नहीं, बहुत कैमल के साथ अदर लिव स्टॉक यानी पशुधन भी बेचे जाते हैं। There were shop selling different things in the fair. जो शॉप्स थे वो अलग अलग चीज़ें बेच रही थी। जी हाँ, अलग अलग चीज़ें बेच रहे थे सभी। People like the camel dance and parade. लोगों को कैमल डांस और परेड पसंद आता है। जी हाँ, बहुत ज़्यादा पसंद आता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question answer. Where is the temple of Lord Brahma situated? Lord Brahma का कहाँ है मंदिर? तो आप लिखोगे at Pushkar in Ajmer. Next है how many camels are sold and bought in the camel fair of Pushkar? Pushkar में कितने लगभग जानवर हैं जो या ऊँट बेचे व खरीदे जाते हैं? तो आप लिखोगे over twenty five thousand camel are sold and bought in the camel fair of Pushkar. या शॉर्ट में आप इतना लिख सकते हो over twenty five thousand camels. Where the Gangaur fair organise? Gangaur fair कहाँ आयोजित होता है? तो आप लिखोगे in Jaipur. Next, why do people visit the Pushkar lake? Pushkar lake लोग क्यों आते हैं? Pushkar lake to take a holy dip. Next, write down what Pushkar is famous for. Pushkar क्यों प्रसिद्ध है? Pushkar is famous for the camel fair, Pushkar lake and the temple of Lord Brahma. Which is the world largest fair?
कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मेला है? The camel fair of Pushkar. Next आपको मैच करने हैं कॉलम ए और बी में, तो चलिए मैच करते हैं। नेटिव मतलब क्या होता है? जो कोई इस देश से संबंधित हो, तो नेटिव होगा sorry one own country. Next आपका कम बैक, कम बैक का मतलब रिटर्न। नेक्स्ट फॉलोवर मतलब फॉलोवर जो मतलब किसी का डिवोटी <clears throat> जी मतलब डिवोटीज। फेमस, <clears throat> फेमस मतलब जो प्रसिद्ध हो या जिसको जानते हो, वेल नोन। ऑर्गेनाइज, सेलिब्रेट, और लास्ट बच गया अपना अट्रैक्टिव जो मैच होगा चार्मिंग से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आपको मिसिंग लेटर कंप्लीट करने हैं। फर्स्ट फेयर की है F A I R, next people P E O, और नेक्स्ट सर्कस सी जी हाँ I R C U S. बाकी आप खुद करोगे। नेक्स्ट मिसिंग लेटर हैं। Pushkar is known as a city of temple, तो city. Lots of camel are traded in the Pushkar fair. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Jodhpur is a famous historical palace, तो आ जाएगा तीन नंबर पे फेमस। नेक्स्ट आ जाएगा मैनी जी क्या आएगा इस पे? Competition are held during the tournaments. और लास्ट आपका पांचवा, lots of foreign as well as native visitor visit the Pushkar fair every year. Next आपका इन्हीं शब्दों का यूज करके आपको एक अर्थपूर्ण स्पेलिंग बनानी है। जैसे फर्स्ट है कैमल की, तो क्या आएगा? C A M E L camel जी अब सही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसकी है women, women, W O M E N women. Next visit की वी आई एस आई टी, बाकी आप खुद करोगे। तो ये था बच्चों आपका लेसन। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। कुछ भी चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप नीचे कमेंट कर देना।